जहां इस वक्त देश में त्योहारों की तैयारियां चल रही हैं और लोग सब कुछ भूल कर त्यौहार की खुशियां मनाने में लगे हुए हैं, इसी बीच जहां दिल्ली जो पहले से ही प्रदूषण से परेशान है और कोरोना के चलते भी काफ़ी बुरी स्थिति में थी, एक बार फिर कोरोना के खतरनाक रूप से लड़ती दिखाई दे रही है। त्यौहार के सीज़न में कोरोना के मामले अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं। दिल्ली में Coronavirus ने अपने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा नए मामले कायम किए। बीते 24 घंटे में दिल्ली में आठ हज़ार पाँच सौ तिरानवे कोरोना संक्रमण के मामले देखे गए। कोरोना महामारी से बीते दिनों 24 घंटे में पचासी लोगों की मौत हुई, जबकि सात हज़ार दो सौ चौंसठ मरीज ठीक हुए। सोमवार को 7,830 नए संक्रमण के मामले सामने आए। देश की राजधानी में इन दिनों बढ़ते प्रदूषण के कारण कोरोना के केस बढ़ रहे हैं। दिल्ली में इन दिनों हवा में जहर घुल जाने के कारण कोरोना के मामले में बढ़ोतरी देखी जा रही है। रोजाना मिलने वाले केस के साथ साथ रोजाना होने वाली मौतों में अचानक बढ़ोतरी देखी गई। दिल्ली में कोरोना संक्रमितों की संख्या साढ़े चार लाख के पार है, जबकि 7,228 लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले माह दिल्ली में 1124 लोगों की मौत कोरोना से हुई थी, जबकि नवंबर के पहले 10 दिनों में पिछले माह के मुकाबले में आधी मौत हो चुकी है। हर महीने दिल्ली में मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। अक्टूबर के माह में सितंबर माह से ज़्यादा मौत हुई थी, वहीं सितंबर के मुकाबले अगस्त में कोरोना से होने वाली मौत का आंकड़ा भी कम था। अगर दिल्ली की मौजूदा हालत पर नज़र डाली जाए तो वहाँ संक्रमण की दर तेरह दशमलव चार फीसदी है, रिकवरी दर उनानबे दशमलव सोलह फीसदी है, सक्रिय मरीजों की दर नौ दशमलव छब्बीस फीसदी है, कोरोना का डेथ रेट वहाँ पर एक दशमलव सत्तावन फीसदी है। होम आइसोलेशन में चौबीस हज़ार चार सौ पैंतीस लोगों को रखा गया है और अब तक कुल बावन लाख बासठ हज़ार पैंतालीस टेस्ट किए जा चुके हैं। लेकिन हाल ही में दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के स्तर कोरोना के केसेस को भी बढ़ावा देते नजर आ रहे हैं। आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।